हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्वादिष्ट और बिल्कुल नई मिठाई। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे तोड़ के दिखा रही हूँ, कितनी दानेदार और बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। और इस मिठाई की सबसे ख़ास बात यह है कि सिर्फ एक चम्मच घी में ये मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो इस मिठाई को मैंने किस तरीके से बनाया है, किस चीज़ से बनाया है, चलिए बिना टाइम वेस्ट किए देख लेते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ सूजी ले लिया है। ये सूजी कप से एक कप है और इसे मैंने कटोरी में रख लिया है। इसका दाना देख सकते हैं, थोड़ा सा जो नॉर्मल सूजी आती है उससे बड़ा है और ये थोड़ा सा कलर में भी अलग है, यानी ये थोड़ा सा येलो कलर में है। तो ये सूजी है, ये कुसकुस सूजी आती है, वो सूजी मैंने लिया है। ये सूजी आपको किसी भी बड़ी दुकान पर मिल जाएगा। फ्रेंड्स, इस सूजी से आज हम मिठाई बनाएंगे, जो मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट और बिल्कुल दानेदार बनके तैयार होगी। तो चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने एक पैन चढ़ा लिया है फ्रेंड्स, इसमें एक चम्मच देसी घी डाल दिया है। गैस का फ्लेम अभी मैंने ऑन नहीं किया था, इसे भी ऑन कर लेते हैं और घी को मेल्ट होने देते हैं। घी को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बस इसे मेल्ट कर लेना है। जब ये मेल्ट हो जाएगा अच्छे से तो हम गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे। और फ्रेंड्स, अब इसी स्टेज पर हम डालेंगे सेमोलिना यानी सूजी को। अब हम इसमें सूजी को डाल देंगे और फ्रेंड्स गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा। लो फ्लेम पे ही इसे पकाना है। और आप घर का कोई कटोरी कप सेट कर लीजिएगा, जिससे हर चीज़ को हम नाप के डालेंगे, जिससे हमारी ये रेसिपी यानी मिठाई की रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो लो फ्लेम पे इसे कंटिन्यू स्टर करते हुए पकाना है। और फ्रेंड्स, सबसे ख़ास बात ये है इस मिठाई की कि आप इसे एक चम्मच घी में भी बना के तैयार कर सकते हैं और 3 से 4 चम्मच घी भी डाल सकते हैं। तो एक चम्मच घी में बनी ये मिठाई बहुत ही हेल्दी बन के तैयार होगी। तो इसे हम इस तरीके से भूनेंगे ताकि इसका कलर चेंज ना हो। तो फ्रेंड्स, अब इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देंगे और अब हम डालेंगे इसमें दूध। दूध के जगह आप पानी भी डाल सकते हैं, बस इस बात का ध्यान रखना है कि दूध लें या पानी लें, दोनों एकदम उबलता हुआ होना चाहिए। इस स्टेज पे आपको दूध या पानी डाल देना है। तो फ्रेंड्स, जब पानी या दूध अच्छे से उबलता रहेगा तो आप जिस कप या कटोरी से सूजी लीजिएगा उसी से एक कप या एक कटोरी इसमें दूध या पानी डाल दीजिएगा। अब हम इसे ढक के छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद है। अब हम इसे हटा देंगे और गैस पर रख लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने आधा कप ये मिश्री का पाउडर ले लिया है। आप चाहें तो पौना कप या एक कप भी मिठास ले सकते हैं।
जैसा मीठा खाना चाहते हैं। वैसे आधा कप अगर जो चीनी ले रहे हैं या मिश्री ले रहे हैं तो बहुत ही परफेक्ट मिठास आएगा, ना तो बहुत ज़्यादा मीठा होगा ना बहुत ज़्यादा फीका होगा। यानी जितना हम इसमें मिठास डालेंगे उसका आधा पानी डाल देंगे। अगर जो आप 1 कप या 1 कटोरी चीनी लेते हैं तो आधा कप या आधा कटोरी पानी डालिएगा। अगर जो आप आधा कटोरी चीनी लेते हैं तो उसका आधा से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालिएगा। और जब तक हमारी चाशनी बन रही है तब तक हम इधर सूजी को देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं सूजी बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है। यहाँ मैं इसका दाना दाना दिखा देती हूँ। पहले हाथों से इसे अच्छे से हम मैश कर लेंगे। ये हल्का गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। ये देखिए फ्रेंड्स, लग रहा है ना बिल्कुल बूंदी ये है, लेकिन ये सूजी है। और फ्रेंड्स बिल्कुल ये दानेदार बनी है। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। इधर हमारी चाशनी भी पक रही है। तो फ्रेंड्स अब इसमें थोड़ा सा कलर आए, यानी जो कलर सूजी का है वो कलर देने के लिए थोड़ा सा इसमें हम केसर का धागा डाल देंगे। जैसे जैसे केसर पकेगा वैसे वैसे ये अपना कलर रिलीज कर देगा। तो अब देखिए फ्रेंड्स इसका कलर बहुत ही अच्छा आ गया है। आप चाहें तो फूड कलर भी डाल सकते हैं या बिना केसर या फूड कलर का भी बना सकते हैं। तो अभी हम इसे चेक कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स इसमें जो तार है अभी बहुत अच्छा नहीं बन रहा है, थोड़ा सा और हम जब पका लेंगे तो अब चेक कर लेते हैं। यहाँ मैं दिखा दूँ, इसमें बहुत हल्का तार बनना चाहिए। ये देखिए हल्का सा उठ रही है चाशनी, तो बस इतना ही परफेक्ट है। इससे ज़्यादा हम पकाएंगे तो हमारी मिठाई सॉफ्ट नहीं, बहुत कड़क बन जाएगी। तो फ्रेंड्स अब जो हम दूध में सूजी को फुला के रखे हैं वो सूजी इसमें डाल देंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा। अब हम इसे मिक्स करेंगे। जैसे जैसे आप इसे मिक्स करेंगे वैसे वैसे ये अच्छे से मिक्स होगा। और फ्रेंड्स अगर जो इसे थोड़ा सा रसीला करना चाहते हैं तो चीनी और पानी की क्वांटिटी हल्का सा बढ़ा सकते हैं। जैसे हम लड्डू बनाने के लिए बूंदी को जूसी थोड़ा सा रखते हैं उस तरीके से भी आप इसमें चाशनी को बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये मिक्स हो गया है, बिल्कुल अभी ये जूसी है। तो फ्रेंड्स इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके टेस्ट को और ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए अब मैं इसमें डाल दूँगी मिल्क पाउडर। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, आपने इसे दूध में ऑलरेडी भिगो के लिया है तो ये वैसे ही बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। लेकिन अगर जो हम मिल्क पाउडर डाल देंगे तो टेस्ट और ज़्यादा इन्हेंस होगा और इसकी बाइंडिंग थोड़ी अच्छी होगी, क्योंकि आप देख सकते हैं बिल्कुल ये खिला खिला है। तो थोड़ा सा मिल्क पाउडर अगर जो डाल देंगे, मैंने यहाँ 3 चम्मच डाला है, तो इसकी बाइंडिंग अच्छी होगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो यहाँ अभी इसे अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अच्छे से मिक्स करने का मतलब ये है कि बिल्कुल इसे मैश नहीं करना है, थोड़ा सा दूध इसमें चंक्स जैसे दिखना चाहिए। तो अब हम इसे सेट करने के लिए बर्तन को सेट कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने केक टिन ले लिया है, इसमें बटर पेपर इस तरीके से डाल के और इसे घी से ग्रीस कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से ग्रीस करने के बाद अब जो मिठाई का मिक्स है इसमें हम डालेंगे।
ये देखिए, बहुत ही लाजवाब ये मिठाई बनती है। अगर जो आपको ये वाली सूजी मिले तो आप ज़रूर बनाइएगा। तो इसमें डालने के बाद स्पैचुला से इसे अच्छे से दबा के बिल्कुल अच्छे से सेट कर देना है। ये देखिए, अच्छे से सेट कर दीजिएगा। अगर जो आपको लगे कि साइड में जो यानी कॉर्नर जो है अच्छे से सेट नहीं है तो आप उंगली से भी इसे दबा सकते हैं। अच्छे से सेट करेंगे तभी मिठाई परफेक्ट बनेगी, नहीं तो बिखरी बिखरी ये मिठाई बन जाएगी। तो यहाँ 10 मिनट मैंने इसे रख दिया है ऐसे नॉर्मल जगह पर, तो ये सेट हो चुकी है मिठाई। इसे फ्रिज में या पंखे के नीचे नहीं रखना है। तो अब हम साइडों को छुटा लेंगे। साइडों को छुटाने के लिए आप चाहें तो नाइफ़ ले सकते हैं, या जैसे मैं स्पैचुला से साइडों को छुटा रही हूँ इस तरीके से आप छुटा सकते हैं। ये मिठाई मीठा खाने के जो लोग शौकीन हैं उनके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। इससे मिठास की इच्छा भी पूरी होगी और साथ साथ ये नुकसान भी नहीं करेगा, क्योंकि 1 चम्मच घी और 1 कप दूध में हमने इसे बना के तैयार किया है। तो यहाँ मैं अब केक टीन से इसे निकाल लूँगी और देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से मिठाई सेट हो चुकी है। अब हम इसे मन चाहे शेप में काट लेंगे। तो सबसे पहले मैं इस पर चांदी वर्क लगा देती हूँ। पूरी तरह ऑप्शनल है, बिना चांदी वर्क का आप इस मिठाई को बना के खा सकते हैं। थोड़ा सा सुंदर दिखे इसलिए मैंने इस पर चांदी वर्क लगा दिया है। और अब हम इसे नाइफ़ की हेल्प से काट लेंगे। तो तेज़ नाइफ़ आप लीजिएगा, इस तरीके से इसको काट लीजिएगा। ये देखिए, यहाँ एक बात और बता दे रही हूँ कि आप चाहें तो इसका लड्डू भी बना सकते हैं, या जैसे मैं barfi बना रही हूँ barfi भी बना सकते हैं, या आप इसका हलवा भी बना सकते हैं। तीनों चीज़ें बहुत ही टेस्टी बनने वाली हैं। तो आपको जो चीज़ें पसंद हो, हलवा खाना या लड्डू खाना या barfi खाना, उस तरीके से आप इसे बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने इसे काट लिया है, अब मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही दानेदार और ये परफेक्ट मिठाई बनी है। ये देखिए, तो अब हम इसे प्लेट में रख लेते हैं। यहाँ मैं एक बार और आपको दिखा देती हूँ कि देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही दानेदार और इसका जो कलर है वो भी बहुत ही परफेक्ट है। लग रहा है कि हम इसे दूध से बना के तैयार किए हैं, यानी दूध का ये कलाकंद है। आप इसे सूजी का कलाकंद बोल सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट होने के साथ ये हेल्दी भी है। तो फ्रेंड्स, केसर के धागे से अब हम इसे सजा लेते हैं। मैंने थोड़ा सा केसर को दूध में भिगो लिया था और इसके ऊपर अब पिस्ता लगा देंगे। ये सारी चीज़ें बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर जो आप खाने के लिए घर के लिए बना रहे हैं तो आप सिंपल ही इस मिठाई को बना के खा सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दूध के जो चंक्स हैं वो इस मिठाई में दिख रहा है, देखने में काफ़ी स्वादिष्ट लग रहा है। अब मैं इस मिठाई का टेक्सचर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही लाजवाब, बिल्कुल दानेदार, बहुत सुंदर, स्वादिष्ट, जो भी कहिए, ये हमारा सूजी का कलाकंद बनके तैयार हुआ है।
और बिल्कुल सॉफ्ट बना है। तो जिस तरीके से मैं बताई हूँ इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपकी भी मिठाई बिल्कुल सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाली ये मिठाई बनके तैयार होगी। तो मिठाई की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। पसंद आई हो तो फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा। मिलते हैं ऐसे ही लेटेस्ट और यूनिक रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री हरि।